चलिए देखिए, इंटीग्रेशन यूजिंग ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज। देखिए पिछली एक्सरसाइज में अपन ने सब्स्टिट्यूशन मेथड का यूज किए। अब आपको क्या करना है कि इंटीग्रेशन यूजिंग ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज, जो ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज है उन आइडेंटिटीज को आपको पहले अप्लाई करना है, और वो आइडेंटिटीज जब आप अप्लाई करेंगे तो उससे क्या होगा कि जो गिवन फंक्शन रहेगा वो ऐसे फॉर्मेट में आएगा जिसका कि इंटीग्रेशन आप कर सकते हैं। ठीक है, तो अब वो ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटीज आखिर है कौन सी, कौन सी होगी? तो ट्रिग्नोमेट्री के अंदर तीन तो पाइथागोरियन आइडेंटिटीज थी आपकी, है ना, स्क्वायर वाली, sin square theta plus cos square theta is equal to 1, 1 plus tan square theta is equal to sec square theta, और 1 plus cot square theta is equal to cosec square theta. ये तीन, इनका यूज करके कुछ आइडेंटिटीज बनेगी। फिर sin 2a के फॉर्मूले थे, cos 2a के फॉर्मूले थे, sin 3a के फॉर्मूले थे, cos 3a के फॉर्मूले थे, tan 3a के फॉर्मूले थे, इनका यूज करके कुछ आइडेंटिटीज बनेगी। फिर sin a plus b, cos a plus b, sin a minus b, cos a minus b वाले चार फॉर्मूले थे, उसका यूज करके कुछ आइडेंटिटीज बनेगी। फिर 2 sin a cos b वाली आइडेंटिटी थी, 2 cos a sin b वाली थी, 2 cos a cos b वाली थी, 2 sin a sin b वाली थी, है ना, बहुत सारी आइडेंटिटीज थी। एक आपकी sin c plus sin d, cos c plus cos d, sin c minus sin d, cos c minus cos d, वो तमाम आइडेंटिटीज का यूज करके आपको इंटीग्रेशन करना है। तो मैं कुछ कुछ आइडेंटिटीज आपको रिकॉल कराता हूँ और उसके बाद फिर अपन उससे क्वेश्चंस करेंगे। ठीक है, एक आइडेंटिटी थी आपके पास cos 2a is equal to क्या होता है, 1 माइनस 2 sin square a, याद आया? एक तो ये थी, एक थी आपके पास में 2 cos square a minus 1, और एक थी आपके पास में cos square a minus sin square a। ये तीन आइडेंटिटीज cos 2a की थी। ये दो 1 को कैंसिल करने के लिए काम में आती है और ये cos square a minus sin square. अब इसी में तीन आपकी हाफ एंगल वाली बन जाती है। हाफ एंगल वाली कैसे बनती है? अगर यहाँ पे a रख दिया जाए तो ये जहां जहां a दिख रहा है वहां पे a upon 2 हो जाएगा, होता ना। तो आपको याद यही वाली रखना है, a upon 2 वाली अपन इसी से बना ले। ठीक, अब इन आइडेंटिटीज का यूज करके कैसी चीजें निकलेगी वो देखिए। जैसे cos 2a is equal to 1 minus 2 sin square a, इतना पार्ट अगर अपन ले रहे हैं तो आपका जो इंटीग्रल होगा वो साइन स्क्वायर ए के फॉर्म में रहेगा। तो साइन स्क्वायर ए की वैल्यू आप यहाँ से निकाल सकते हैं, तो क्या हो जाएगी, ये 2 साइन स्क्वायर ए को इधर शिफ्ट कर लो तो प्लस हो जाएगा is equal to 1, और ये cos 2a को इधर शिफ्ट कर लेंगे तो cos 2a minus का हो जाएगा। आपको साइन स्क्वायर ए की वैल्यू चाहिए तो sine square a is equal to 1 minus cos 2a upon sine square a आएगा आपके इंटीग्रल के अंदर, तो उसको आप 1 minus cos 2a upon 2 लिख सकते हैं। और इसी को आप अगर आपके पास में cos 2a is equal to 2 cos square a minus 1 ये वाली ले रहे हैं और आपको cos square a की वैल्यू चाहिए तो cos 2a is equal to 2 cos square a minus 1, यहाँ से cos square a की वैल्यू अगर अपन निकालो तो ये -1 को इधर शिफ्ट करेंगे तो plus 1 cos 2a is equal to 2 cos square a हो जाएगा। cos square a चाहिए अपने को तो 2 से डिवाइड कर लो इसको, cos square a is equal to 1 plus cos 2a upon, ये हो गई आपकी cos square a की 1 plus cos 2a upon 2। तो अगर आपके इंटीग्रल के अंदर cos square a आ रहा है तो उसको 1 plus cos 2a upon 2 लिख के आप इंटीग्रेट कर सकते हैं। साइन स्क्वायर a आ रहा है तो आप 1 minus cos 2a upon 2 लिख के इंटीग्रेट कर सकते हैं, है ना। तो अब आप चाहे तो आप इसको याद रख सकते हैं, और किसी को अगर याद नहीं रखना है तो ये जो आइडेंटिटीज अपने पास में है आप इसी को याद करिए और थोड़ा सा उसको सॉल्व करके देख लो ब्रैकेट में और फिर उसको निकालो। तो सॉल्व करेंगे तो थोड़ा सा टाइम लग जाएगा और याद रखेंगे तो फट से हो जाएगा। याद रखने में कभी गड़बड़ी भी कर सकते हैं आप, लेकिन सॉल्व करके निकालेंगे तो कोई गड़बड़ी होगी नहीं। तो जो आपको करना है वो आप कर सकते हैं, है ना। तो साइन स्क्वायर ए की वैल्यू 1 माइनस कॉस, दोनों एक जैसे, साइन स्क्वायर में यहाँ माइनस आता है और कॉस स्क्वायर में यहाँ प्लस आता है, बाकी सब कुछ एक जैसा। आसानी से याद भी रखा जा सकता है, नहीं तो फिर आपके पास में ये वाली तो आपको याद ही है, इसकी हेल्प से आप ये निकाल सकते हैं। आप साइन क्यूब ए भी आ सकता है आपके इंटीग्रल के अंदर, तो साइन क्यूब ए की वैल्यू निकालना पड़ेगा, तो उसके लिए साइन 3a का फॉर्मूला आपको याद होना, कॉस क्यूब ए आएगा तो उसके लिए आपको कॉस 3a का याद होना, उससे आइडेंटिटी जनरेट होगी। इनको बॉक्स में बंद कर लो, चाहे तो आप इनको याद रख लेना, और नहीं भी याद रखा किसी ने वो डायरेक्ट कैलकुलेट करके निकाल सकता है। देखिए नेक्स्ट वन देखो, साइन 3a का फॉर्मूला क्या था, क्या था भाई साइन 3a का? 3 sine A minus 4 sine cube A। इसका यूज करके आप साइन क्यूबिक ए की वैल्यू निकाल सकते हैं। ये नेगेटिव टर्म को इधर शिफ्ट कर दो, ये प्लस हो जाएगा, इधर आके 4 साइन क्यूब ए हो जाएगा, is equal to ये 3 साइन ए यहीं पर है, और ये वाले साइन 3a को इधर शिफ्ट कर लो तो माइनस साइन 3a। अपने को साइन क्यूबिक ए की वैल्यू चाहिए तो 4 से डिवाइड कर लो, sine cubic A is equal to 3 sine A minus sine 3a upon 4। तो ऐसे आप साइन क्यूब ए की वैल्यू निकाल सकते हैं। Sine cube A is equal to 3 sine A minus sine 3a upon 4, ये इस आइडेंटिटी से निकाला है। ऐसे ही आपका कॉस क्यूबिक ए भी आ सकता है, तो कॉस 3a के फॉर्मूले से कॉस क्यूबिक ए की वैल्यू निकालो। क्या होता है cos 3a is equal to होता है आपका 4 cos cubic A minus 3 cos होता है, 4 cos cubic A minus 3 cos। अपने को यहाँ से किसकी वैल्यू चाहिए? कॉस क्यूबिक ए की वैल्यू चाहिए, तो ये माइनस वाली टर्म को इधर शिफ्ट कर लो, ये cos 3a plus 3 cos is equal to 4 cos cubic। ये ऐसा क्यों कर रहे हैं मालूम है आपको? ये कॉस क्यूबिक ए की वैल्यू क्यों निकाल रहे हैं, इनकी किसी क्यों नहीं निकाल रहे कॉस 3a की और कॉस ए की? क्योंकि इनके इंटीग्रल पता है आपको एक्सटेंशन फॉर्मूले से, कॉस 3a का इंटीग्रल लिख सकते हैं अपन साइन 3a और उसको 3 से डिवाइड कर देंगे, इसलिए अब ये 4 से डिवाइड कर लो इसको, तो ये cos cubic A is equal to हो जाएगा, 4 से डिवाइड हो जाएगा cos 3a plus 3 cos upon 4। ये कॉस क्यूबिक ए आ गया आपके पास, cos 3a plus 3 cos A plus 4। मैं सजेस्ट नहीं करता ये याद करने के लिए आपको, मैं यही बोलता हूँ कि जो मेन आइडेंटिटीज है बस उसको याद रखो आप, ये बना लें कितने फॉर्मूले अपन याद रखेंगे इसे, और फिर याद रखने में क्या गड़बड़ी भी हो सकती है, इसलिए अपन जनरेट ही करें, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। और बहुत सारी आइडेंटिटीज है तो वो मैं आपको जहाँ क्वेश्चन आएगा ना मैं वहीं पे आपको बता दूँ, अब इतनी सारी आइडेंटिटी लिखने से कोई मतलब नहीं है ना। ये मेन मेन मैंने आपको बता दिया। Class 12 chapter 7 integrals exercise 7.3। Find the integrals of the functions in exercises 1 to 22। 1 से लेके 22 तक 22 क्वेश्चंस है, इनको आपको इंटीग्रेट करना है। किसी मेथड का नाम नहीं लिखा हुआ है कि आपको कैसे करना है, आप कैसा भी कर सकते हैं, लेकिन जैसे अपन इसके पहली वाली एक्सरसाइज को सब्सटीट्यूशन मेथड मतलब पुट करके किए थे। यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे आएंगे, मतलब मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस या almost the questions trigonometric identities से रिलेटेड रहेंगे। जो ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज कल बताया मैंने आपको, उन ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज को यूज करके आप इनको आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो वन बाय वन एक एक क्वेश्चन लेते जाते हैं और दो ऑब्जेक्टिव दिए हैं, 23rd और 24, उसको बाद में देखेंगे। Question number first, sine square 2x plus 5, ये एक फंक्शन दिया हुआ है, इसको हमको इंटीग्रेट करना है। लिखा नहीं है कि कैसे करना, आप कैसा भी कर सकते हैं, लेकिन अभी बताता हूँ मैं आपको कि इनको अपन ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी की हेल्प से कैसे करेंगे। Let I is equal to, सबसे पहले इसको इंटीग्रल के इक्वल सपोज कर लो, I is equal to sine square 2x plus 5 और ये dx। Integral के क्वेश्चंस को अपन जब इंटीग्रल कैलकुलेट करना हो अपने को तो अपन आई के इक्वल ले लेते हैं। अब देखो, अगर अपन ये 2x plus 5 को t put करते हैं, करेंगे नहीं, अगर t put किए अपन ने तो ये साइन स्क्वायर t हो जाएगा। फिर अब साइन स्क्वायर t का इंटीग्रेशन थोड़ी मालूम है आपको, साइन स्क्वायर t का डिफ्रेंशिएशन कर सकते हैं आप, 2 सामने ला के एक पावर कम कर दिए और फिर साइन t का फिर से कर सकते हैं, डिफ्रेंशिएशन कर सकते हैं, इंटीग्रेशन नहीं है आपके पास में साइन स्क्वायर t का, इसलिए यहाँ पर सब्सटीट्यूशन मेथड वर्क नहीं करेगी। ठीक, अब जब सब्सटीट्यूशन मेथड वर्क नहीं करेगी तो हम ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज का यूज करेंगे। इसको साइन स्क्वायर ए समझ लो या साइन स्क्वायर एक्स समझ लो। तो साइन स्क्वायर ए की वैल्यू साइन या कॉस के टर्म में यदि अपने पास में आ जाए तो साइन और कॉस का इंटीग्रेशन भी अपने पास में है, और साइन और कॉस के अगर एक्सटेंशन फॉर्मूले बन जाए sine a x plus b या cos a x plus b, तो उसके इंटीग्रेशन भी अपने पास में है। तो हम यहाँ क्या करेंगे, इसको सॉल्व करने के लिए ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज का यूज करेंगे। तो देखो साइन स्क्वायर ए जैसा दिख रहा है आपको, तो देखिए since cos 2a is equal to 1 minus 2 sine square a, ये एक आइडेंटिटी है। तो यहाँ से देखो अपन साइन स्क्वायर ए की वैल्यू निकाल सकते हैं, ये -2 साइन स्क्वायर ए को इधर शिफ्ट कर दो, cos 2a को इधर शिफ्ट कर दो, तो ये क्या हो जाएगा, plus 2 sine square a is equal to 1 1 minus cos 2a। अपने को साइन स्क्वायर ए की वैल्यू चाहिए, तो sine square a is equal to 2 से डिवाइड कर देंगे 1 माइनस cos 2a upon, ये आइडेंटिटी है। Sine square a is equal to 1 minus cos 2a upon, तो आप चाहे तो डायरेक्ट ये वाली आइडेंटिटी का यूज कर सकते हैं। ए के प्लेस पे आपका ये पूरा है, 2x plus 5 रख देंगे ए के। देखो ये साइन स्क्वायर ए हो गया, इसको ए बोल दो आप। तो sine square A is equal to 1 minus cos 2a, ये जो भी आपका ए है इसमें 2 का इंटू कर देंगे तो ये 2a हो जाएगा। तो आप डायरेक्ट साइन स्क्वायर ए को 1 minus cos 2a upon 2a, 1 minus cos 2a upon 2 लिख सकते हैं। ऐसे ही कभी अगर आपको कॉस स्क्वायर ए की वैल्यू चाहिए तो वो भी cos 2a का कॉस के टर्म वाला फॉर्मूला जो है उसकी हेल्प से 1 plus cos 2a upon 2 हो जाए, उसको भी आप सॉल्व करके निकाल सकते हैं या डायरेक्ट यूज कर सकते हैं। तो ये sine square A is equal to 1 minus cos 2a upon 2 है। तो यहाँ पर देखो ये 2x plus 5 अगर इसको आप ए ले लेते हैं तो ये क्या हो जाएगा, इस आइडेंटिटी की हेल्प से integral of 1 minus cos 2a के प्लेस पे ये रख दो 2x plus 5 और अपॉन 2 और ये dx लिख सकते हैं ऐसा आप। समझ आ रहा मैंने क्या लिख दिया, 1 माइनस कॉस 2a लिखा है तो 1 माइनस कॉस 2 लिखा और a की वैल्यू ये वाली 2x plus 5। अब देखो इससे क्या हो रहा फायदा, ये तो 2 को अपन बाहर कर देते हैं, 1 अपॉन 2 को, ये 1 अपॉन 2 बाहर आ गया। इंटीग्रल 1 माइनस कॉस, ये 2 का अंदर इंटू कर लो तो 2 2 ज़ा 4x plus 5 2 ज़ा 10 और ये dx। देखो आइडेंटिटी का यूज करने से फायदा क्या हो गया, अब ये ऐसे फॉर्म में आ गया जिसका इंटीग्रेशन आपको पता है, 1 का x हो जाएगा, 1 dx का x, और ये cos ax plus b बन गया। cos ax plus b, a के प्लेस पे 4 है, फिर x है और b के प्लेस पे क्या है आपका 10 है। तो cos ax plus b extension formula है, इसका इंटीग्रल मैंने आपको प्रूव करके बताया। cos ax plus b का क्या होता है इंटीग्रल, cos का साइन होता है, तो sin ax plus b आ जाएगा और उसको x के कोफिशिएंट से डिवाइड कर देंगे। तो ये cos 4x plus 10 का क्या हो जाएगा, sin 4x plus 10 हो जाएगा पहले, और x का कोफिशिएंट 4 है तो 4 से उसको और डिवाइड कर। तो ये है आपकी आइडेंटिटीज का यूज। आइडेंटिटीज का यूज करने के बाद इंटीग्रल ऐसे फॉर्म में आ जाएगा जिसका इंटीग्रेशन आपको पता है, मतलब ये आपका एक्सटेंशन वाला फॉर्म हो गया और एक्सटेंशन फॉर्म के इंटीग्रल अपने पास में है। 10 फॉर्मूले बताया था मैंने आपको प्रूव करके। चलिए इसको आगे सॉल्व करते हैं, इसको अलग अलग इंटीग्रेशन में डाल लेते हैं। ये 1/2 इंटीग्रेशन 1 dx लिखो या dx लिख सकते हैं, माइनस 1/2 इंटीग्रल cos 4x plus 10 और ये dx, ऐसा हो गया। इसको सॉल्व कर दो, ये 1/2 1 dx या dx का इंटीग्रेशन x होता है, माइनस 1/2 ये cos ax plus b बन गया आपका, तो cos ax plus b का integration sin ax plus b होता है, ये हो जाएगा sin ax plus b के प्लेस पे 4x plus 10 है, अपॉन a रहता है, तो a के प्लेस पे क्या दिख रहा है आपको, x का कोफिशिएंट 4 है, तो 4 से इसको डिवाइड कर दो। x का जो भी कोफिशिएंट रहेगा उससे डिवाइड करना रहता है। अब देखो सारी टर्म इंटीग्रेट हो गई और इंटीग्रेशन का साइन हट गया तो एक कांस्टेंट c लगा दो, बस यही आपका आंसर हो गया। इसको थोड़ा सा अरेंज करके लिख दो।
तो which is equal to ये x upon 2 minus 1 upon 8 लिख लो, 2 4 ज़ा 8 हो जाएगा साइन। अब आप चाहे तो यहाँ से 2 कॉमन निकाल दो, चाहे तो आप साइन यहाँ से 2 कॉमन नहीं भी निकालेंगे तो ठीक है, निकालना चाहे तो निकाल सकते। 4x plus 10 और प्लस, बस यही आपका रिक्वायर्ड इंटीग्रल हो। कभी आप यहाँ से 2 कॉमन निकाल सकते हो तो ब्रैकेट में 2x plus 5 बच जाए, निकालना चाहे तो और नहीं भी निकालेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ऐसे इंटीग्रल करना आपको ये ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज का यूज कर। यहाँ पे मैंने ये जो फॉर्मूला यूज किया है cos ax plus b का इंटीग्रेशन, ये याद है आपको, इसलिए मैंने लिखा नहीं, याद रखना उसको, नहीं तो आप लिख भी सकते हैं साइड, है ना। अपन ने पहले ही पूरे 10 एक्सटेंशन फॉर्मूले मैंने आपको प्रूव करके बताया है, वहां से आप देख लें। Question number second, sine 3x into cos 4x, इसको इंटीग्रेट करना है अपने को। सबसे पहले इसको आप आई के इक्वल कंसीडर कर लो। Let I is equal to integral of sine 3x into cos 4x और ये dx। अब देखो ये 3x वाला है और ये 4x वाला, एंगल अलग अलग है आपके, कभी एक जैसे एंगल हो जाते तो फॉर्मूला बना लेते। अब जब अलग अलग एंगल है तो फॉर्मूला ही बनेगा, यहाँ भी आइडेंटिटी बनेगी, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी कहते हैं। ये a बोल दो इसको और इसको b बोल दो। जो आइडेंटिटी होती है वो 2 sin A into cos B की होती है। तो अभी यहाँ पे 2 नहीं दिख रहा हमको, तो यहाँ पे हम 2 का मल्टीप्लाई कर देते हैं और 1/2 से और मल्टीप्लाई कर देते हैं और फिर अपन 2 sin A cos B का फॉर्मूला लगाते हैं। आइडेंटिटी बनाना है, ये 1/2 तो मैंने बाहर इंटू किया और अंदर 2 sin 3x into cos 4x और ये dx। अब देखो ये फॉर्मूला बन गया 2 sin A cos B। 2 sin A cos B की आइडेंटिटी क्या होती है? Since 2 sin A cos B is equal to होता है sin A plus B plus sin A minus B, sin A minus B। आई आपको आइडेंटिटी याद और नहीं याद आ रही तो यहाँ से याद करना पड़ेगा, बार बार यूज होगी, कई क्वेश्चनों में लगेगी। 2 sin A cos B is equal to sin A plus B plus sin A minus B। देखो ए के प्लेस पे आपका 3x है और बी के प्लेस पे आपका 4x है, बस आप इसी फॉर्मूले में वैल्यू रखते हो तो क्या हो जाएगा अपना integral, therefore I is equal to ये 1/2 तो बाहर है, इसको ऐसे ही रहने दो, integral of sine a plus b, a के प्लेस पे 3x और b के प्लेस पे 4x plus sine a minus b, a के प्लेस पे 3x minus b के प्लेस पे 4x और ये dx। फॉर्मूले में वैल्यू रख दिया मैंने आराम से, इसको थोड़ा सॉल्व कर। 1/2 integral of sine 3x plus 4x 7x हो जाएगा plus sine 3x minus 4x करेंगे तो माइनस एक्स हो जाएगा, और ये dx, ऐसा हो गया। और आगे सॉल्व करते हैं, which is equal to 1/2 integral of sine 7x और ये प्लस साइन माइनस एक्स। देखिए साइन माइनस एक्स या साइन माइनस थीटा रहता है तो क्या करता है, ये साइन माइनस के साइन को सामने कर देता है। सिर्फ कॉस माइनस एक्स और सेक माइनस एक्स जो होता है वो प्लस हो जाते हैं, बाकी के वो माइनस के साइन को सामने कर देते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, साइन माइनस एक्स को माइनस साइन एक्स लिख सकते हो और ये dx। ये ट्रिग्नोमेट्री यूज हो रही है, क्वाड्रेंट, ठीक है। इतने फॉर्मूले याद है आपको, फॉर्मूले तो याद ही करना पड़ेगा, बिना फॉर्मूले के इंटीग्रेशन हो गई नहीं। अब देखो हमने ये आइडेंटिटी का यूज किए, इस आइडेंटिटी का यूज करके थोड़ा सा सॉल्व करें अपने क्वाड्रेंट क्वाड्रेंट से, तो अब देखो इंटीग्रल ऐसे फॉर्मेट में आ गया जिनका सबका इंटीग्रेशन आपको पता है। 1/2 तो बाहर है, साइन 7x का sine a x plus b वाले फॉर्मूले से, b की वैल्यू 0 है यहाँ पे, एक्सटेंशन फॉर्मूला हो गया। साइन एक्स का माइनस कॉस एक्स होता है तो माइनस कॉस 7x हो जाएगा पहले, और एक्स का कोफिशिएंट 7 है तो 7 से डिवाइड कर देंगे, और साइन एक्स का इंटीग्रेशन तो आपको पता ही है माइनस कॉस एक्स, बस डायरेक्ट इंटीग्रेशन रख देते हैं इसको। तो which is equal to 1/2, direct कर दे रहा मैं दोनों टर्म का, साइन 7x का इंटीग्रेशन माइनस कॉस 7x हो जाएगा पहले, और x का कोफिशिएंट 7 है तो 7 से डिवाइड कर देंगे, माइनस साइन एक्स का इंटीग्रेशन माइनस कॉस एक्स तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा कॉस एक्स, और ये प्लस इंटीग्रेशन हट गए, एक साइन सी लगा, एक कांस्टेंट सी को प्लस कर। देखो मैंने इसको अलग अलग इंटीग्रेशन में डाला नहीं, यहाँ पे वैसे ही लिख दिया, कभी कभी अपन डाल के भी लिखते हैं इसको, अलग अलग इंटीग्रेशन कर दिए इनका और फिर लिख रहे हैं, कभी डायरेक्ट भी कर सकते हैं, है ना। जैसे इसका डी बाई डी एक्स अलग ले लिए, ये इसका इंटीग्रल अलग ले लिया और इसका इंटीग्रल अलग ले लिया, यही आता है। मैंने यहीं पे कर दिया डायरेक्ट, छोटा सा दिख रहा था तो यहीं कर दिया। ये 1/2 सामने का सामने। अब आप इस 1/2 के अंदर इंटू कर सकते हैं, ये हो जाएगा -1/7 2 जा 14 cos 7x plus 1/2 cos x plus c, ये आपका आंसर।
देखो आप ऐसा भी छोड़ सकते थे, इसके ऊपर वाला बुक वाले ने ऐसा इंटू किया तो मैंने इंटू कर दिया। अब बुक वाला क्या कुछ भी करता, कभी इंटू करता कभी कॉमन निकालता। वैसे अच्छी बात क्या है कि कॉमन निकालना चाहिए, ये आंसर ज़्यादा बेटर था, इसमें कॉमन था, अब कॉमन को उसने मल्टीप्लाई कर दिया। मैं आंसर दिखाता हूँ। Question number third, cos 2x into cos 4x into cos 6x। अच्छा होगा रुक गया क्वेश्चन वाला, नहीं तो लिखते चला जाता cos 8x cos 10x, तीन में ही रुक गया हो, है ना, नहीं तो एक और बढ़ा रहे तो अभी अपना काम बढ़ जाता। देखो अब इसमें दो फंक्शन आते तो ठीक है, 2 cos A cos B का फॉर्मूला अभी तीन आ गया, वो तीनों को सॉल्व करना पड़ेगा, तो क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा हो जाएगा क्योंकि इसमें कंटेंट ही देखो आप ज़्यादा है। तो इसको सबसे पहले आई के इक्वल ले लो, I is equal to integral of cos 2x into cos 4x into cos 6x और ये dx। अब देखो आप, ये cos 2x cos 4x ये दो टर्म को अगर अपन ले ले और इसके सामने अगर 2 का इंटू हो जाए तो 2 cos A cos B का फॉर्मूला लग जाएगा, और 2 cos A cos B का फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए cos A plus B plus cos A minus B। याद है? नहीं होगा याद तो मैं लिख के दिखाऊंगा यहाँ पे। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे पहले इन दो टर्म में फॉर्मूला बनाएंगे। तो इसके लिए मैं 2 का मल्टीप्लाई और 2 से डिवाइड कर लेता हूँ। तो ये 1/2 को मैंने बाहर कर दिया, ये 2 cos 2x into cos 4x और इंटू cos 6x, इसको ऐसे ही रहने दो। अब देखो आप 2 cos A cos B, 2 cos A cos B, A के प्लेस पे 2x दिख रहा है और B के प्लेस पे, A के प्लेस पे 2x है और B के प्लेस पे 4x है, दिख रहा है आपको। तो अब यहाँ पे हम फॉर्मूला लगा लेते हैं 2 cos A cos B का और इसको इंटू में रहने दें क्योंकि दो के लिए है फॉर्मूला। फॉर्मूला लिखता हूँ मैं यहाँ पर, since 2 cos A cos B is equal to cos A plus B plus cos A minus B। तो यहाँ लगा लेते हैं हम formula, 2 cos A cos B is equal to cos A plus B plus cos A minus B। A के प्लेस पे दिख रहा है 2x और B के प्लेस पे 4x। ये मैं आपको ऐसे ही बताने के लिए लिखा है, आप चाहे तो लिखें और नहीं भी लिखेंगे तो आप डायरेक्ट वैल्यू रख सकते हैं। तो अब I is equal to क्या हो जाएगा, I is equal to ये 1/2 को बाहर रहने दो, ये integral cos A plus B, A की वैल्यू है 2x और B की वैल्यू है 4x plus cos A minus B, A की वैल्यू 2x और B की value 4x into cos 6x को ऐसे ही रहने दो और ये dx को भी ऐसे ही रहने दो। देखो मैंने सिर्फ इसमें फॉर्मूला लगाया है, 2 का मल्टीप्लाई करके 2 से डिवाइड करके, और ये cos 6x को ऐसे ही रहने दिया। अभी अंदर के ब्रैकेट को सॉल्व करो, ये 1/2 integral of cos 6x हो जाएगा, 2x plus 4x 6x plus cos 2x minus 4x minus 2x हो जाएगा इंटू cos 6x और ये dx। ये देखो cos minus x आ गया माइनस 2x, तो ये cos क्या करता है माइनस साइन को कंज्यूम कर जाता है, तो ये cos 2x plus का हो जाएगा। तो लिख दो एक स्टेप में पहले 1/2 integral of cos 6x plus cos 2x into cos 6x और ये dx। अभी देखो ये तो आ गए अपने इनका इंटीग्रेशन अपने पास, अभी ये इंटू में 6x है, अभी ये 6x का दोनों टर्म में इंटू करना पड़ेगा, दोनों टर्म में इंटू करो, which is equal to 1/2 integral of cos 6x का इसमें इंटू करें, cos 6x cos 6x 2 times, तो cos square 6x हो जाएगा, cos square 6x plus cos 6x का इसमें करेंगे तो cos 6x into cos 2x लिख देते हैं, मैंने बड़े एंगल को पहले लिख दिया है, cos 6x into cos 2x dx। छोटे एंगल को भी पहले लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फॉर्मूला लगाते वक्त में a minus B करते हैं तो 6x minus 2x direct positive, किसी ने 2x को सामने रहने दिया 6x को बाद में लिखा तो a के प्लेस पे 2x आएगा तो वही cos minus वाला आएगा, फिर से वो प्लस हो जाता, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इससे थोड़ा सा कैलकुलेशन अपना अच्छा हो जाता। बड़ी क्वांटिटी में से छोटी क्वांटिटी को माइनस करो तो प्लस का साइन आता, छोटी क्वांटिटी में से बड़ी को माइनस करो तो माइनस आता, फिर वो ट्रिग्नोमेट्री का माइनस थीटा वाला लगा के फिर करना पड़ता, कैसा भी कर सकते, बात एक ही। अब देखिए ये cos square 6x पे फोकस कीजिए, cos square 6x का इंटीग्रल तो नहीं है आपके पास में, तो इसको अपन cos square a is equal to होता है 1 plus cos 2a upon 2, वही cos 2a वाली जो cos square के टर्म वाली जो आइडेंटिटी उसका यूज करके cos square a की वैल्यू निकालेंगे, तो ये cos square 6x की वैल्यू क्या हो जाएगी 1 प्लस cos 12x हो जाएगा अपॉन 2 हो जाएगा। मैं फॉर्मूले से बताता हूँ उसको। और इसको देखो, इसमें cos A cos B का फॉर्मूला बन सकता है, लेकिन फिर वही 2 की कमी पड़ रही है यहाँ पर, तो इसमें 2 का मल्टीप्लाई और 2 से डिवाइड कर देंगे इसको। यहाँ फिर से cos A into cos B वाली यही वाली आइडेंटिटी लगा देंगे, और यहाँ पे वो वाली आइडेंटिटी, मैं दोनों आइडेंटिटी लिखता हूँ और उसके बाद में फिर वो कर लेंगे इसको अपन। अभी एक मिनट में इसको भी आइडेंटिटी बना लेता हूँ मैं, 2 का इंटू करके फिर दोनों आइडेंटिटी एक साथ में लगा दूँ। ये 1/2 का अंदर इंटू भी कर लेता हूँ मैं, अलग अलग इंटीग्रल पे चले जाएंगे। Cos square 6x dx plus ये 1/2, और इसमें कर रहे हैं अपन 2 का इंटू और 2 का डिवाइड, 1/2 से डिवाइड करो, 1/2 से बाहर मल्टीप्लाई करो, अंदर 2 cos 6x into cos 2x और ये dx। देखो भाई ध्यान से करना, ये वाला 1/2 तो मैंने किया यहाँ पे, ये वाले यहाँ पे 2 का इंटू करने के लिए 2 का किया और यहाँ पे 1/2 का किया। अब देखो अब ये 2 cos 6x into cos 2x में ये वाली आइडेंटिटी लगा देंगे, 2 cos A cos B is equal to cos A plus B plus cos A minus, दिख रही है ऊपर लिखी हुई है। और यहाँ cos square 6x के लिए मैं आइडेंटिटी लिख देता हूँ, डायरेक्ट भी लिख सकते हैं आप, 1 plus cos 2a upon 2, a के प्लेस पे आपका 6x है, इसमें 2 का इंटू करेंगे तो ये 12x हो जाएगा। ये 1 अपॉन 2 को सामने रहने दो और इंटीग्रल cos square 6x को 1 प्लस cos 12x लिख सकते हो और अपॉन 2 मैं लिख देता हूँ उसकी आइडेंटिटी, dx plus ये 1 upon 2 into 1 upon 2 1 upon 4 integral, यहाँ आप ये वाला फॉर्मूला लगा दो cos a plus b वाला, तो ये हो जाएगा आपका cos a plus b, तो 6x plus 2x plus cos a minus b 6x minus 2x, थोड़ा छोटा लिख रहा हूँ कि आना भी चाहिए, और ये dx। यहाँ पे जो मैंने आइडेंटिटी लगाया है वो आइडेंटिटी मैं आपको यहाँ बता देता हूँ लिख के, cos square a is equal to 1 plus cos 2a upon 2 है भाई। ये आइडेंटिटी कैसे आएगी ये वाली, मैंने डायरेक्ट लिख दिया यहाँ पे, cos 2a का ये वाला फॉर्मूला यूज कर लो, 2 cos square a minus 1 वाला, ठीक है, -1 को इधर शिफ्ट कर दो तो ये +1 हो जाएगा, cos 2a हो जाएगा is equal to 2 cos square a, यहाँ cos square a को रहने दो और ये 2 से इसको डिवाइड कर दो तो ये 1 plus cos 2a upon 2 आ जाएगा आपका cos square a की वैल्यू। ये यहाँ मैंने डायरेक्ट फॉर्मूला लिख दिया, ठीक है, कल बताया भी था आपको निकाल के। तो इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, 1 प्लस cos 2a, a के प्लेस पे कितना दिख रहा, ये 6x है, तो 1 प्लस cos 2a, 6x में आप 2 का इंटू करेंगे तो क्या हो जाएगा, 12x हो जाएगा, तो 1 प्लस 12x upon 2, और इसमें मैंने cos a plus b plus cos a minus b की आइडेंटिटी लगा दी। इसको सॉल्व कर लो थोड़ा सा, बस इसको सॉल्व करने के बाद वो ऐसे फॉर्मेट में आ जाएगा जिसका इंटीग्रेशन अपने पास में है, तो which is equal to 1 upon 2, और ये वाले 2 को बाहर निकाल लो तो 1 अपॉन 4 हो जाएगा ये इंटीग्रल और 1 plus cos 12x dx plus ये 1 अपॉन 4 इंटीग्रल ऑफ cos कितना 6x plus 2x 8x हो जाएगा, plus cos 6x minus 2x 4x और ये dx। देखो अब ऐसे फॉर्मेट में आ गई ये सब कि सबके इंटीग्रेशन आपके पास में 1 dx का x, Cos 12x का cos का साइन होता है तो साइन 12x हो जाएगा पहले, और x का कोफिशिएंट 12 है तो 12 से डिवाइड हो जाएगा। यहाँ पर cos 8x का sin 8x हो जाएगा, x के कोफिशिएंट से डिवाइड हो जाएगा 8 से। ये cos 4x का sin 4x हो जाएगा, 4 से डिवाइड हो जाएगा और प्लस c लगा कर दूँ डायरेक्ट इंटीग्रेशन। चलो अब ये पूरे में से 1/4 कॉमन निकल जाता है, देखो इसमें से भी और इसमें से भी, तो 1/4 को मैं बाहर लिख लेता हूँ, ये 1/4 बाहर। अब मैं डायरेक्ट इंटीग्रल कर रहा हूँ, 1 का करेंगे 1 dx का x plus cos 12x का sin 12x और x का कोफिशिएंट 12 है तो 12 से डिवाइड करो। इंटीग्रेशन के क्वेश्चन में x के कोफिशिएंट जो भी रहेगा उससे आपको डिवाइड करना ही करना है। सिर्फ 1 जब उसका कोफिशिएंट रहेगा x का तब डिवाइड करने की जरूरत नहीं, क्योंकि 1 से डिवाइड करने से कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर माइनस एक्स भी है तो -1 से डिवाइड करना। प्लस ये 1/4 तो मैंने बाहर कर दिया, cos 8x का इंटीग्रेशन sin 8x और x का कोफिशिएंट 8 है तो 8 से डिवाइड कर देंगे, प्लस ये cos 4x का integral sin 4x upon 4, सारा इंटीग्रेशन हो गया और एक कांस्टेंट लगा दो c। बस I think it should be the answer. ये आपका आंसर दिखाता हूँ मैं आपको। 1/4 बाहर है, 1/12 sin 12x plus x, x को बाद में लिखा, अपना पहले लिखा हुआ है, 1/8 sin 8x, 1/4 sin 4x plus, correct है आंसर। टर्म्स आगे पीछे लिखी हो सकते हैं। फोर्थ क्वेश्चन के अंदर sin cube 2x plus 1, इसको इंटीग्रेट करना था। यहाँ पे क्यूब वाली जो आइडेंटिटी है sin 3a के फॉर्मूले से जो जनरेट होगी या cos 3a के फॉर्मूले से जो जनरेट होती है, वो क्यूब वाली आइडेंटिटी आपको बनाना है और उसको यहाँ पे यूज करना है आपको। तो सबसे पहले इसको i के इक्वल ले लो, let I is equal to integral of sin cube 2x plus 1 dx। अब यहाँ दिख रहा है आपको sin cube a, sin cube और इसको a समझ लो आप, ये a है, आप इसको a बोलो, sin cube a। तो क्या होता है भाई sin cube a, solve करके बताते हो, किसी को याद होगी तो अच्छी बात है। sin 3a is equal to होता है 3 sin a minus 4 sin cube a। ये आइडेंटिटी आपको याद होना चाहिए, sin 3a का फॉर्मूला याद है आपको, ये तो याद करनी पड़ता। अब देखो इसकी हेल्प से अपन sin cube a की वैल्यू निकाल सकते हैं। ये 4 sin cube a को इधर शिफ्ट कर देते हैं, sin 3a को इधर कर देते हैं। 4 sin cube a plus का हो जाएगा is equal to 3 sin a ए है और ये माइनस साइन 3 ए। अब अपने को चाहिए साइन क्यूब ए की वैल्यू, तो ये 4 से डिवाइड कर लो इसको, तो sine cube A is equal to 3 sine A minus sine 3A upon 4। अब देखो कोई बच्चा डायरेक्ट अगर ये वाली आइडेंटिटी याद करना चाहता है, sine cube A is equal to 3 sine A minus sine 3A upon 4, तो वो डायरेक्ट इसका यूज़ कर सकता है। और जिसको याद नहीं करना तो फिर ये वाली आप याद रखो और उसको सॉल्व करके निकालो। तो एडवाइस आपको ये दी जाती है कि आप ये वाली याद रखो, क्योंकि मुझे भी यही वाली याद है। खैर वो एक अलग बात है कि मेरे को ये भी याद है, लेकिन मैं भी ये वाली याद रखता हूँ, इससे क्या कंफ्यूजन नहीं होता और कभी गड़बड़ी होने के चांसेस भी नहीं रहते। तो आप ये वाली याद रखो और उससे इसको जनरेट करो। और अगर आपको डायरेक्ट याद हो जाती है ऐसे तो फिर बहुत अच्छी बात है, लेकिन लिखना करेक्ट। तो आप देखो ये साइन क्यूब ए को हम डायरेक्ट यहाँ पर ए को अपन 2x plus 1 से रिप्लेस कर देते हैं इसके अंदर। अब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका ये integral of 3 sine A, a के प्लेस पे 2x plus 1 minus sine 3a, 3 और ए के प्लेस पे रख दो 2x plus 1 upon 4 और ये dx, ऐसा आ गया। अब देखो ये आइडेंटिटीज का यूज करने के बाद में फ़ायदा क्या होता है कि जो इंटीग्रेंड के अंदर जो कंटेंट है वो ऐसे फॉर्मेट में आ जाता है जिसका इंटीग्रेशन अपने को पता रहता है। देखो ये 3 को तो बाहर कर लेंगे अपन, ये 4 को बाहर, साइन 2x plus 1 तो बन गया ये साइन ax plus B का extension formula, sine a x plus b का integration minus cos a x plus b upon a, a x plus b के प्लेस पे 2x plus 1 है तो इसका माइनस कॉस 2x plus 1 हो जाएगा, एक्स का कोफिशिएंट 2 है तो 2 से डिवाइड कर देंगे। इसको देखो साइन ये 3 का अंदर इंटू कर लेते हैं तो 6x plus 3 हो जाएगा, तो साइन ax plus B का ये वाली आइडेंटिटी बन जाएगी आपका, ये इंटीग्रल बन जाएगा। मतलब आप ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटीज का यूज करेंगे तो इंटीग्रेंड आपका ऐसा हो जाएगा जिसका इंटीग्रेशन आपको पता है। चलिए इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं फिर इंटीग्रेट करेंगे। ये 1/4 को तो बाहर कर लेता हूँ मैं, integral of 3 sine 2x plus 1 minus sine, ये 3 का अंदर इंटू कर रहे हैं, 3 2 जा 6x plus 3 और ये dx, ऐसा ऐसा होता है। अब आप इसको आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हैं। ये वाला फॉर्मूला लगाते हैं, integral of sine a x plus b, sine a x plus b का integration minus cos a x plus b और x का कोफिशिएंट a है तो a से डिवाइड कर लेंगे और ये प्लस सी तो अपन लगाते हैं।
याद आया? ये फॉर्मूला मैंने ऐसे लिख दिया, बोल के ही पता है, वैसे ही आपको याद रख दो इसको आई में। Therefore I is equal to, ये 1/4 तो बाहर है, ये 3 को सामने रहने दो ऐसे, ये माइनस है तो माइनस यहाँ लगा लेता हूँ, cos a x plus b के प्लेस पे है 2x plus 1 upon a के प्लेस पे कितना दिख रहा है आपको x का कोफिशिएंट 2, माइनस साइन, साइन का माइनस कॉस होता है, है ना, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो प्लस कर लो, cos 6x plus 3 और x का कोफिशिएंट 6 है तो 6 से डिवाइड कर दो। ये अपन ने पूरा इंटीग्रल कर लिया, इंटीग्रेशन के साइन हट गए, एक कांस्टेंट लगा दो सी, बस हो गए। इसको थोड़ा सा अरेंज करके लिख लेते हैं, कैसे अरेंज कर ले इसको, इसको कर दो 1/4, ये -3/2 cos 2x plus 1 plus 1/6। अब यहाँ देखो इस ब्रैकेट में से आप 2 को 3 को कॉमन निकाल सकते हैं। अभी इसके पहले वाला क्वेश्चन था उसने नहीं निकाला था, अब इस क्वेश्चन में शायद उसने निकाल लिया, मैं निकाल के दिखा, और नहीं भी निकालेंगे तो कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। कॉस यहाँ से अगर 3 कॉमन निकालेंगे तो ये 2x plus 1 बन जाएगा और प्लस सी को ऐसे रहे। अब देखो ये कॉमन कब निकलते हैं, अपन निकाल लेते हैं, जैसा क्वेश्चन दिया रहता है लगभग आंसर वैसे ही आता है, तो निकाल दो अगर दिख रहा है तो। बुक वाला कभी कभी निकालता है, कभी कभी नहीं निकालता, अभी निकाला होगा उसने। तो ये आपका रिक्वायर्ड इंटीग्रल हो गया 1/4 minus 3/2 cos 2x plus 1 plus 1/6 cos 3 into 2x plus, जैसे आपने नहीं भी निकाली है 3 को कॉमन, तो ये भी आंसर आपका ठीक रहेगा। आंसर दिखाते हैं आपको कि कैसा। ये देखो 4 वाला क्वेश्चन है, आंसर ये आप -1/2 cos 2x plus 1 plus 1/6 cos cube, ये क्यूब दिख रहा, अपन ने तो ये क्यूब को हटाए हैं अभी, स्क्वायर को और क्यूब को हटाया ना अपन ने, क्यूब की वैल्यू निकाल के रखे हैं वहाँ पे, फिर से उसने क्यूब कर दिया 2x plus 1 सी ऐसा। अब देखो फिक्र नहीं करो, ये आपने सॉल्व कर दिया, ये आपका करेक्ट आंसर है, लेकिन अपन करेक्ट किसको मानते हैं, जो बुक का रहता है। तो अब इसको बेटा आगे सॉल्व करना पड़ेगा तब बुक का आंसर आएगा। तो अब अपने को ये पता कहाँ से चल रहा, ये अपने को बुक से पता चल रहा है कि उसने इसको आगे सॉल्व किया कि नहीं किया। अपने बुक का आंसर देख लिया तो पता चल गया। अभी इसके पहले वाला भी आपने ऐसी क्वेश्चन करे तो उसमें तो आंसर ऐसे ही आ गया, तो उसने सॉल्व करके उसको ऐसा क्वेश्चन जैसा नहीं बनाया, नहीं बनाया ना इसके पहले वाले क्वेश्चन में, छोड़ दिया था उसने। वो देखो स्क्वायर वाली एक थी, ये देखो ये स्क्वायर वाली थी, ये अभी क्यूब वाली आई, स्क्वायर वाले में उसने आंसर ऐसे ही छोड़ दिया था। अब उसने क्या किया इस क्वेश्चन में, यहाँ पे क्यूब वाली को ऐसा आंसर तो आ गया अपना, अब इसको उसने आगे सॉल्व कर दिया, जबरदस्ती की ट्रिग्नोमेट्री उसके अंदर लगा दिया। तो अपन भी लगाएंगे, उसको जबरदस्ती आती है तो अपने को भी आता है जबरदस्ती करते करना पड़ेगा, ठीक है। वैसे ये आंसर आपका ठीक है, इसको आंसर बोल सकते हो आप।
ये आंसर है। मतलब इसमें क्या हुआ कि हर एक टर्म इंटीग्रेट हो गई, ये आंसर आ गया। लेकिन अब बुक वाला बोल रहा है कि हमें हमारा आंसर चाहिए, तो चलो देते हैं उसको उसका आंसर। ठीक है, करते हैं इसको सॉल्व। देखो दो क्वेश्चन बताया मैंने, एक क्वेश्चन ये बताया, एक पहला क्वेश्चन बताया आपको। पहले क्वेश्चन में उसने ऐसा सॉल्व करके 2 के प्लेस पे 3, 3 के प्लेस पे स्क्वायर था, यहाँ क्यूब है, उसने ऐसे पे आंसर छोड़ दिया। अब इसको सॉल्व कर रहा हूँ, यहाँ पर ये 1/4 minus 3/2 cos 2x plus 1, ये तो ऐसे ही है। ये वाला जो दिख रहा है आपको cos 3a का फॉर्मूला लगाओ यहाँ पे, देखो ये हो गया आपका 3 और ये हो गया आपका a, cos 3a, ये वाला जैसा sin 3a का था ऐसा cos 3a का फॉर्मूला होता है 4 cos cubic a minus 3 cos a वाला, वो वाले फॉर्मूले से इसको जब सॉल्व करेंगे तो ऑटोमेटिक बुक का आंसर आ जाएगा। मैं अगले पेज में ले लेता हूँ इसको, यहाँ तक के मैंने आंसर बोल दिया है, आप चाहते हैं यहाँ तक के आंसर है, लेकिन बुक का आंसर लाने के लिए मैं इसको आगे सॉल्व कर रहा हूँ, इसी को सॉल्व कर दूँगा आगे, इसी को आगे सॉल्व कर। ये आंसर है, वैसे ये आंसर है, ठीक है। अब बुक का आंसर मैच कराने के लिए इसको आगे सॉल्व कर रहा हूँ, और बताया मैंने आपको कि cos 3a का फॉर्मूला लगाएंगे यहाँ, चलो लगाते हैं। cos 3a का फॉर्मूला बता देता हूँ मैं आपको एक बार। Since cos 3a is equal to 4 cos cubic a minus 3 cos a, ये फॉर्मूला है, ये आपको याद होना चाहिए। तो देखो 3 के प्लेस पे 3 और a के प्लेस पे 2x plus 1 रखते हैं ना आपको बस। तो रखो आई में क्या हो जाएगा आई, ये 1/4 को बाहर रहने दो, ये -3/2 cos 2x plus 1 ऐसे ही रहेगा, प्लस ये 1/6 भी ऐसे ही रहेगा। यहाँ लगाता हूँ मैं फॉर्मूला, cos 3a क्या है, 4 cos cubic a, तो 4 cos cubic a ये क्यूब कर दिया और a के प्लेस पे क्या है 2x plus 1, ये 4 cos cubic a हो गया minus 3 cos a, 3 cos और a के प्लेस पे है 2x plus 1, ऐसा हो गया। इस आइडेंटिटी में मैंने वैल्यू रख दिया 4 cos cubic a minus 3 cos। अब इसको सॉल्व करो, which is equal to ये 1/4 बाहर है, ये -3/2 cos 2x plus 1 plus ये 1/6 का अंदर इंटू कर लेते हैं तो प्लस 4/6 हो जाएगा। 4/6 को 2 से डिवाइड कर लेते हैं, 2 2 जा 4, 2 3 जा 6, तो 2/3 हो जाएगा। 2/3 cos cubic 2x plus 1 ऐसा हुआ। फिर ये 1/6 का इसमें भी करना है तो ये 3 से इसको 2 टाइम डिवाइड कर लो तो ये 1/2 हो जाएगा, सामने माइनस है तो -1/2 cos 2x plus 1, ये ऐसा होगा। अब देखो जो एक जैसी टर्म है ये वाली cos 2x plus 1 cos 2x, इन दोनों को सॉल्व कर लिया। अब देखना इसको कैसे मैं लॉजिकली सॉल्व करके बताता हूँ आपको। Cos 2x plus 1 cos 2x plus 1 एक जैसी है, -3/2 -1/2, दोनों का डिनोमिनेटर सेम है 2 2, तो डिनोमिनेटर तो 2 ही रहेगा। ये -3 और ये -1 कितना होता है -4, -4/2 करेंगे तो कितना हो जाएगा -2। तो मैं इस दोनों टर्म को -2 cos 2x plus 1 लिखने जा रहा हूँ, 1/4 -2 cos 2x plus 1, ये लिख दिया मैंने इसको, इसको किसको, इसको और इसको। आप कैसा भी सॉल्व करके देखो, मैंने लॉजिकली सॉल्व करके बताया आपको। दोनों का बेस सेम है, दोनों का डिनोमिनेटर 2 है, ऊपर की क्वांटिटी -3 -1 को -4/2 हो जाएगा, उसको 2 से डिवाइड करें -2 cos 2x plus 1, और इस बेचारे को ऐसे ही लिख दो plus 2/3 cos cubic 2x plus 1 और प्लस सी लगाना अपन भूल रहे हैं, यहाँ लगा दिए तो यहाँ भी लगाना पड़ेगा आपको प्लस सी और यहाँ भी लगाना पड़ेगा प्लस सी। प्लस सी लगाना भूलना नहीं, कभी भूल जाए तो बाद में लगा देना। अब ये प्लस वाली टर्म को पहले लिख लो, ये माइनस वाली को बाद में लिख दो। आ गया यहाँ से ये 1/4 प्लस वाली को पहले लिख लेते हैं, 2/3 cos cubic 2x plus 1 minus 2 cos 2x plus 1 और प्लस सी। अब ये आंसर है, ये 2 से 4 कैंसिल हो जाएगा 2 टाइम, और ये 2 इंटू 3 करें तो 1/6 हो जाएगा cos 2x plus 1 minus ये 2 से 4 डिवाइड हो जाएगा 1/2 time, 1/2 cos 2x plus 1 और ये प्लस, बस भैया यही आपका आंसर है। अब आप चाहे तो ये वाला आंसर लिख दो तो भी ठीक है, आप चाहे तो ये वाला आंसर लिख दो ये भी ठीक है। यहाँ पे कॉमन निकला हुआ था 1/4, यहाँ पे जबरदस्ती मल्टीप्लाई करते हैं। मैं आंसर दिखाता हूँ, -1/2 cos 2x plus 1 1/6 cos cube 2x plus 1 plus c। देखो आ गया, तो हम आगे पीछे लिखा है, अपन ने प्लस वाली को पहले लिख दिया, माइनस वाली को बाद में लिख दिया। अब ऐसा लिखना चाहिए प्लस वाली टर्म को पहले, तो उसने मल्टीप्लाई कर दिया इसका। आप चाहे तो और आपको बुक का ही मैच करना है एकदम से, तो -1/2 को पहले लिख लो, इसको बाद में लिख दो। इतना मत करो, इतना करने की जरूरत नहीं, ठीक है। तो देखो ये यहाँ तक सॉल्व करने में या यहाँ तक सॉल्व करने में या यहाँ तक सॉल्व करने में क्या देख रहे हो, क्या कुछ समझ में आ रहा?
यहाँ तक के तो आपका सोल्यूशन एकदम करेक्ट था ये, तो आगे सॉल्व करने की कोई ज़रूरत थी नहीं, मगर बुक वाले ने सॉल्व किया तो अपन ने सॉल्व कर दिया। आप यहाँ तक भी कर देंगे तो ठीक है, लेकिन बुक का आंसर मैच करने के लिए अब ऐसा करना पड़ता। अब इसमें ये जो कॉमन वाली जो क्वांटिटी रहती है, अब इसका मल्टीप्लाई करना जरूरी नहीं है। इन दोनों आंसर को यदि कंपेयर करेंगे आप तो जो कॉमन निकला वाला आंसर है वो बेस्ट होता है। तो आप कॉमन निकालने वाले आंसर तक के छोड़ सकते हो। कभी आप बुक का आंसर देख लिए तो मल्टीप्लाई कर लो, और नहीं तो कॉमन निकले वाले को छोड़ दो, मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं, क्योंकि बुक थोड़ी रहती है अपने सामने वहाँ पे कि आपको आंसर देखने को।